सभी को नमस्कार। हिंदी कक्षा में आपका फिर से स्वागत है। तो हमने पिछली वीडियो में अलंकार के बारे में पढ़ा था कि कविता में सौंदर्य उत्पन्न करने के लिए जिन विशेष शब्दों का या जिन विशेष शब्दों पर बल दिया जाता है वो अलंकार कहलाते हैं। आज हम उसी प्रक्रिया को आगे ले जाते हुए क्या है, उनके जो दो दो भेद थे जो मैंने आपको समझा दिया था, पहला भेद, इसके लिए आप पिछली वीडियो को देख सकते हो, उसके लिंक पर जा सकते हो। तो उसमें क्या कराया था, उसमें शब्दालंकार कराए थे। शब्दालंकार में कौन कौन से अलंकार आते हैं? अनुप्रास, यमक और श्लेष। इन तीनों के बारे में ही मैंने उदाहरण सहित आपको बता दिया था। आज हम कराएंगे अर्थालंकार। जैसा कि नाम से ही प्रतीत हो रहा है, अर्थालंकार, अर्थ के कारण विशेष चमत्कार उत्पन्न हो या अर्थ के कारण कविता पर बल दिया जाए, उसे अर्थालंकार कहते हैं। तो अर्थालंकार में भी कविता का बहुत बड़ा योगदान है और आपको ये जानकारी भी होगी कि हमारी जो तकरीबन कविताएं हैं उसमें अर्थालंकार का प्रयोग ज़्यादा किया जाता है। तो चलिए आज हम अर्थालंकार के बारे में पढ़ें।
अब हम अलंकार के जो दूसरे भेद है उसके बारे में पढ़ेंगे, वो है अर्थालंकार। अर्थालंकार देखिए, इसमें क्या बताया जाता है कि विशेष अर्थ पर बल दिया जाता है। कवि लोग अपनी कविता में चमत्कार उत्पन्न करने के लिए किसी विशेष जिस अर्थ शब्द पर बल देते थे उसे हम कहेंगे अर्थालंकार। तो अर्थालंकार के भेद देखिए, उपमा, रूपक, उत्प्रेक्षा, मानवीकरण और अतिशयोक्ति। ये है अर्थालंकार के भेद। अब अर्थालंकार के नंबर एक भेद पर जो कि उपमा है उसके बारे में हम पढ़ेंगे। अब उपमा में होता क्या है? उपमा अलंकार के पहले तो हम बता देते हैं कि चार अंग होते हैं। देखिए बता रही हूं मैं आपको, दिख रहा होगा कि मैंने उपमा अलंकार के अंग लिख रखे हैं जो चार है। तो सबसे पहला है उपमेय, जिस व्यक्ति या वस्तु की समानता की जाती है उसे क्या कहेंगे? उपमेय। अब है हमारा उपमान, जिससे समानता की जाती है। तो यहाँ पर क्या है, हम किसी भी प्रसिद्ध व्यक्ति, वस्तु या किसी भी प्राणी का हम नाम दे सकते हैं। अब है हमारा तीसरा साधारण धर्म। उपमेय उपमान के बीच में जो गुण पाए जाते हैं उनके तहत ये जो साधारण धर्म है ये उपमा अलंकार में जरूर लगाया जाता है।
और नंबर चार पर है वाचक शब्द। जिस शब्द के द्वारा समानता का बोध हो, जिस शब्द के द्वारा समानता प्रतीत हो, तो उसे क्या कहेंगे? वाचक शब्द। तो ये तो हो गए हमारे उपमा अलंकार के अंग। अब हम इसकी परिभाषा करते हैं कि उपमा अलंकार होता क्या है। उपमा अलंकार में किसी भी, जैसे इसमें बताया था उपमेय और उपमान, तो इन दोनों की समानता की जाती है। इन दोनों में समानता की कौन सी चीज, जैसे ये प्रसिद्ध चीज है उपमान, तो इसकी समानता इससे की जाती है और इसे बीच में जोड़ने में साधारण धर्म काम आता है। तो उपमेय में उपमान की समानता या तुलना की जाए उसे हम कहेंगे उपमा अलंकार। अब उपमा अलंकार के हम उदाहरण तो देखिए, काली सड़के तारकोल सी अंगारे सी जली पड़ी थी। तो इसमें क्या बताया है कि जो सड़कें थी काली और तारकोल की बनी हुई, वो अंगारे सी जली पड़ी थी। तो यहाँ पर जो अंगारे सी, तो यहाँ पर सड़कों की तुलना, सड़कों की तुलना किससे की गई है? अंगारे से की गई है। तो यहाँ पर क्या आया हमारा? उपमा अलंकार। देखिए इसके दूसरे उदाहरण से देखिए, पीपर पात सरिसमन डोला। तो यहाँ पर पीपर पात, पीपर मतलब पीपल के पत्ते और सरिस के समान और मन, तो यहाँ पर मन की और पीपल के पत्ते की तुलना की गई है। तो ये हुआ हमारा उपमा अलंकार। ऐसे ही कुछ और कुछ और उदाहरण है, देखिए उनसे भी आप समझ सकते हैं। जैसे नील गगन सा हृदय शांत हो रहा, तो इसमें नीले गगन की और हृदय की तुलना की गई है। ऐसे ही हमारा अगला है समय शिला सा जम जाएगा, तो यहाँ पर समय की और शिला मतलब पत्थर की तुलना की गई है। ये रहा आपका। तो देखिए हमारे उपमा अलंकार के हमने चारों उदाहरण करवा दिए हैं जो आप समझ गए होंगे। अब हम आगे चलते, तो अगला है हमारा रूपक अलंकार। रूपक, तो रूपक को बता रहे हैं कि रूपक में क्या होता है कि उपमेय में उपमान का अभेद आरोप किया जाता है। उपमेय में उपमान को एक जैसा बता दिया जाता है। जैसे उपमा में तुलना की जाती है और रूपक में इन दोनों को सेम बता दिया जाता है, तो उसे कहेंगे हम रूपक अलंकार। अब रूपक में देखिए मैं आपको उदाहरण से बता रही हूँ। तो सबसे पहला है इसमें मैया मैं तो चंद्र खिलौनो ले हो। तो इसमें बताया गया है कि मैया, जैसे बच्चे माँ से जिद कर रहे हैं कि मैं तो चंद्रमा रूपी खिलौना लेना चाहता हूँ, तो यहाँ पर जो खिलौने की तुलना है वो चंद्रमा से की गई है। तो खिलौने को चंद्रमा जैसा बता दिया गया है। तो यहाँ पर क्या हुआ हमारा रूपक अलंकार।
अब इसका उदाहरण दूसरा देखिए, चरण कमल बंदो हरिराई। तो यहाँ पर चरणों में कमल का आरोप लगाया गया है, चरणों में कमल का आरोप लगा दिया, तो यहाँ पर क्या हो गया हमारा रूपक अलंकार। अब देखिए आगे, गुरु पद चरण, गुरु पद पंकज सेवा। तो यहाँ इसका तीसरा उदाहरण है, यहाँ पे गुरु के जो पद है उसको पंकज की सेवा बताई गई है, तो ये क्या हो गया रूपक अलंकार। आगे भी देखिए और भी उदाहरण है, इनसे भी आप समझ सकते हो। जैसे मन सागर मनसा लहरी बूढ़े बहे अनेक, तो इसमें मन सागर में बूढ़े बहे अनेक, इसमें भी क्या है समानता के आधार पर एक जैसा बता दिया गया है, तो ये भी क्या हुआ हमारा रूपक अलंकार। तो आपने ये रूपक अलंकार के उदाहरण देखे और इससे समझ भी गए होंगे। तो हम आगे चलते हैं। तो ये उत्प्रेक्षा देखिए, इस पे हम आ गए उत्प्रेक्षा पे। उत्प्रेक्षा होता क्या है? उत्प्रेक्षा में उपमेय और उपमान में संभावना व्यक्त की जाती है। उपमेय और उपमान, उपमेय और उपमान, उपमान में संभावना व्यक्त की जाती है, तो वहां पर होता है हमारा उत्प्रेक्षा। इसको जानने के लिए जैसे मानो, मनु जैसे शब्द आते हैं, तो देखिए हम उदाहरण से इसको समझेंगे। इसमें है सोहत ओढ़े पीठ पत श्याम सलोने गात, मनो नीलमणि सैल पर आतप पर्यो प्रभाव। तो इसमें क्या बताया है कवि ने कि सोहत ओढ़े पीत पत, तो यहाँ पर क्या बताया है श्याम सलोने, श्याम कौन है? श्री कृष्ण जी। सलोने सांवले रंग के और गात मतलब शरीर के थे, और जब वो ओढ़ते थे क्या पीठ पत, तो पीले रंग के जब वो कपड़े पहनते, पीत का मतलब पीले और पट का मतलब कपड़े, तो जब वो पीले रंग के कपड़े पहनते थे तो क्या लगता था मनो नीलमणि, नीलमणि एक पर्वत है, नीलमणि शैल पर आतप पर्यो प्रभाव, तो जैसे नीलमणि पर्वत पर जो प्रकाश फैल जाता है ऐसा ही प्रकाश श्री कृष्ण जी जब पीले रंग के कपड़े पहनते थे तो फैल जाता था। लेकिन इसमें जो मेन पॉइंट है वो क्या है आपका मनो, मनु। अभी मैंने बताया था मानो, मनु, जानो, जनु, ऐसे जो शब्द आएंगे तो वो उत्प्रेक्षा अलंकार के जो मेन तथ्य है वो होते हैं। चलिए अब हम दूसरे उदाहरण पर चलते हैं। ले चला मैं तुझे कनक, ज्यों भिक्षुक लेकर श्रवण झनक। तो यहाँ पर भिक्षुक एक भिखारी है और वो कनक लेकर, जब वो कनक लेकर मतलब गेहूं लेकर जब चलता है भिक्षा में, तो उसे उन गेहूं को देखकर इतनी खुशी होती है कि उनमें से स्वर्ण झनक की जो सोने के रंग के दानों को देखकर एक तरह से उसमें मुस्कुराहट फैल जाती है। तो इसमें भी क्या चीज़ है फेमस, ज्यों। जैसे इसमें ज्यों है तो ये फिर वही आ गया आपका उत्प्रेक्षा अलंकार। इस चीज पे आप ध्यान देना कि ज्यों त्यों जैसे तैसे मानो मनु, ये जो शब्द आएंगे ये है हमारे उत्प्रेक्षा के।
उदाहरण।
तो इसमें देखिए तीसरे में, उस वक्त मारे क्रोध के तनु कांपने लगा, मानो हवा के शोर से सोता हुआ सागर जगा। तो इसमें भी देखिए जो मेन चीज है वो क्या है, मानो। तो इसमें बताया गया है कि उस क्रोध के कारण उसका शरीर कांपने लगा और हवा के शोर से सोता हुआ जाग सागर जगा। तो यहाँ पर एक कल्पना की गई है, संभावना जहाँ पर व्यक्त की जाए वो हमारा होता है उत्प्रेक्षा अलंकार। तो मानवीकरण अलंकार क्या होता है अब हम ये समझेंगे कि जैसा कि इसमें दिया गया है मानवीकरण, कि जहाँ पर प्रकृति की चीजों में मानव का आरोप लगाया जाए, या हम यूं कहें कि जो प्रकृति है या जड़ चीजें हैं या निर्जीव चीजें, उनको, ठीक है, जड़ जैसे जड़ जो चल फिर नहीं सकती और निर्जीव चीजें, ठीक है, जड़ पर प्रकृति का आरोप लगाया जाए तो उन चीजों पर क्या है, मानवीकरण। जड़ या निर्जीव चीजों को प्रकृति की तरह या मानव की तरह क्रियाकलाप करते हुए बताया जाए तो वो क्या होता है, हमारा मानवीकरण अलंकार। तो देखिए हम उदाहरण से और अच्छा समझेंगे। पाहुन ज्यों आए हो गांव में शहर के, मेघ आए बड़े बन ठन के सवर के। तो इसमें क्या बताया गया, पाहुन का मतलब मेहमान, ठीक है, जो मेहमान जैसे आते हैं गांव में शहर के, तो उनको देखने के लिए लोग उमड़ घुमड़ के आते हैं। तो ऐसे इसमें क्या है, बादल आए बड़े बंठन के सवर के। तो एक बार फिर बता रही हूँ मैं इसको कि यहाँ पर क्या है, मानवीकरण, मेघों को क्या बताया गया है। इसमें मेन जो चीज़ है वो देखिए, मेघ, मेघ मतलब बादल है, बादल यहाँ पर निर्जीव है और यहाँ पर निर्जीव चीजें तो बादल है, और बादल क्या बन ठन सकते हैं और संवर सकते हैं? नहीं ना। तो ये तो क्या हो गई, मनुष्य के क्रियाकलाप है ये, बनना ठन ठनना और संवरना। तो यहाँ पर क्या है, मेघों का मनुष्य की तरह बन ठन के संवर के आया हुआ बताया गया है कि जैसे जो मेहमान है, अतिथि है गांव के, गांव में आते हैं शहर के। तो ये देखिए हमारा हो गया मानवीकरण अलंकार। आगे देखिए इसका दूसरा उदाहरण बड़ा ही आसान है। तो इसमें देखो, दिवावसान का समय मेघ में आसमान से उतर रही संध्या सुंदरी परी सी धीरे धीरे। तो देखिए इसमें भी संध्या, संध्या तो पता ही है ना, संध्या क्या होती है, जो साय, साय का जो समय होता है, सुंदरी परी सी। अब ये जो साय का समय है, जो इवनिंग, हम उसको किसमें, एक सुंदर परी में कन्वर्ट कर रहे हैं यहाँ पर, सुंदर परी सी। अब वो सुंदर परी सी तो क्या है, मनुष्य क्रियाकलाप है ये तो, जैसे सुंदरी है, परी सी है तो स्त्रीलिंग हो गई, तो यहाँ पर क्या है, एक संध्या को जो इवनिंग का समय है हमारा, ठीक है, उसको यहाँ पर क्या बताया है, सुंदर परी की तरह आसमान से उतरते हुए दिखाया गया है। तो ये हो गया हमारा मानवीकरण का। तो देखिए इसमें और भी उदाहरण दिए गए हैं मैंने, जो बहुत सारे एग्जाम्पल जिसमें एग्जाम में आते हैं। तो ये देखिए, ये रहा और ये रहा, तो इसको भी आप समझ सकते हो। कान पकड़कर सूरज जब होले से धकी आएगा, तो इसमें भी देखो कान पकड़कर, क्या सूरज का कोई कान पकड़ सकता है, और फिर होले से धकी आएगा। तो ये देखो सारी चीजें जो क्रियाकलाप है ये किसकी है, मनुष्य की। तो यहाँ पर भी मानवीकरण आ गया। अब देखो इसका एक और एग्जाम्पल देख लो, फूल हंसे कलियां मुस्काई। तो ये तो एक हंसने की बात हो गई ना कि फूल कभी हंसते हैं, हम्म, फूल हंसते नहीं ना, हंसने की जो क्रियाएं हैं वो मनुष्य की है। तो मानवीय क्रियाओं को यहाँ पर फूल को हंसते हुए दिखाया गया है और कलियों को मुस्कुराते हुए। तो ये हो गया हमारा मानवीकरण अलंकार। तो अब हम आते हैं अपने अतिशयोक्ति अलंकार पर कि होता क्या है। आपने बहुत सारे एग्जाम में देखा होगा, पढ़ा होगा कि क्वेश्चन आते हैं अतिशयोक्ति, जैसा कि नाम से ही प्रतीत होता है अतिशयोक्ति, अति, ठीक है, जैसे इसमें है अति, अति प्लस उक्ति। तो अब अति का मतलब है अत्यधिक, और हमारे उक्ति का क्या मीनिंग होगा, उक्ति का मतलब होगा कथन। तो इसके बारे में बताना चाहूंगी कि जो अतिशयोक्ति अलंकार है ये हमारे प्राचीन काल से ही जो कवियों की देन है, और आज भी इसका प्रयोग काफी मात्रा में या भरपूर मात्रा में हम कह सकते हैं हो रहा है। और इसमें किसी भी प्राणी की या किसी मनुष्य की या किसी भी चीज की इतनी अधिक या अत्यंत प्रशंसा की जाए कि वो लोक सीमा से हटकर लगती है कि नहीं, ये नहीं हो सकता, तो वहां पर क्या आएगा हमारा अतिशयोक्ति अलंकार, अत्यधिक जहां पर बड़ाई की जाए। हमारे प्राचीन काल में क्या थे कवि, जैसे दरबारी कवि थे और वो राजाओं के दरबार में रहते थे, तो उनकी प्रशंसा करने में कोई कसर नहीं छोड़ते थे। तो इसलिए क्या करते थे, उनकी प्रशंसा में खूब अतिशयोक्ति अलंकारों की उन्होंने मतलब अलग अतिशयोक्ति अलंकारों का खूब ज़्यादा यूज किया है, प्रयोग किया है। तो चलिए हम इन उदाहरणों से समझते हैं। तो हमारा सबसे पहला है, देखिए, हनुमान की पूंछ में लगन न पाई आग, लंका सिगरी जल गई, गए निशाचर भाग। देखिए ये जो उदाहरण है ये लगभग सभी एग्जाम में आते हैं।
और आपने पढ़ा भी होगा तो ये कौन सा जिक्र है? लंका दहन का जिक्र है इसमें कि हनुमान की, हनुमान तो इनके बारे में तो देखो प्रशंसा जितनी कम की जाए उतनी ही कम हो सकती है या ना ज़्यादा हो सकती है, कितनी ही हम इसके हनुमान जी के बारे में हम बड़ाई कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पर अतिशयोक्ति अलंकार की जो बात आ रही है तो अब हम उसकी ओर चलेंगे कि हनुमान की पूंछ में आग लग भी नहीं पाई थी और क्या हो गया कि आग लगने से पहले लंका सिगरी जल गई, कि सारी लंका जल गई और निशाचर राक्षस भाग गए। तो हनुमान जी की प्रशंसा में ये जो शोक्ति है, ये कथन है कि इसमें कि हनुमान ने अपनी जो पूंछ है उसमें उनके लंकावासियों ने क्या है आग भी नहीं लगाई थी कि उससे पहले उन्होंने सारी लंका को जलाकर ध्वंस कर दिया और निशाचर वहां से भाग गए। तो ये हनुमान जी की तारीफ में ये अतिशयोक्ति अलंकार है। लेकिन पूंछ में आग भी न लग पाना और उससे पहले लंका को जल जाना, तो ये यहाँ पर क्या हुआ हमारा अतिशयोक्ति अलंकार। चलिए हम दूसरे उदाहरण से इसको और अच्छा समझते हैं। आगे नदियां पड़ी अपार, घोड़ा कैसे उतरे पार। राणा ने सोचा इस पार, तब तक चेतक था उस पार। चेतक तो इसके बारे में तो क्या कहना, सभी को पता है। महाराणा प्रताप के घोड़े का नाम था चेतक, ठीक है। तो ये चेतक के बारे में महाराणा प्रताप को सोचते हुए बताया है कि नदियां आगे पड़ी थी, एक युद्ध का जो सीन था, एक जिक्र आया उसमें कि नदियां बहुत सारी आगे पड़ी हुई थी, कि पानी से लबालब भरी थी और राणा सोच रहे थे कि घोड़ा चेतक कैसे उसको पार करेगा। और कहते हैं कि राणा ने सोचा ही था कि जो चेतक था उस नदी को पलक झपकते ही पार कर गया। तो यहाँ पर क्या हुआ, अतिशयोक्ति अलंकार। आगे आते हैं इस पर, देख लो साकेत नगरी है यही, स्वर्ग से मिलने गगन में जा रही। तो ये भी अतिशयोक्ति का है कि देख लो साकेत नगरी, ये जो साकेत नगरी है इसको किससे मिलने बताया है, स्वर्ग से। तो क्या एक नगरी की इतनी अत्यधिक प्रशंसा की जाए, बढ़ा चढ़ाकर उस नगरी के वैभव को यहाँ पर बताया गया है कि वो स्वर्ग से मिलने गगन में जा रही है, तो ये तो इम्पॉसिबल है। ठीक है किसी की प्रशंसा की जाए, पर इतनी कि इतनी साकेत नगरी इतनी वैभवशाली थी कि उसकी यहाँ पर जो स्वर्ग से उसकी कंपेयर, उसकी तुलना की जा रही है कि उसके आगे तो स्वर्ग भी फीका पड़ रहा था, तो ऐसा हो नहीं सकता ना। तो ये हो गया हमारा अतिशयोक्ति अलंकार। अब इसका एक एग्जाम्पल और देख लेते हैं। औषधालय अयोध्या में बने तो थे सही, किंतु उनमें रोगियों का नाम तक भी था नहीं। तो ये हमारा अतिशयोक्ति अलंकार का उदाहरण है कि औषधालय जैसे हॉस्पिटल है, अयोध्या में कह रहे हैं कि जो अस्पताल थे वो तो बने ही नहीं थे और कह रहे हैं उनमें जरूरत ही नहीं थी क्योंकि जो राम राज्य था उनमें रोगी तो थे ही थे ही नहीं, रोगियों का नाम ही नहीं था राम राज्य में, तो ऐसा तो हो नहीं सकता। लेकिन हम अगर अतिशयोक्ति पे जाए तो यहाँ पर क्या है, अयोध्या की यहाँ पर अत्यधिक बढ़ा चढ़ाकर प्रशंसा, तारीफ की गई है। तो मैं उम्मीद करती हूँ कि हमने जो आपको ये अलंकार कराए हैं आपकी समझ में आ गए होंगे और, और आप इसे आगे अपने बहुत सारे जो एग्जाम आते हैं उनमें कहीं ना कहीं आपको इससे प्रेरणा मिलेगी, कहीं ना कहीं कुछ सीखने को मिलेगा। और इसी के साथ हम फिर आपसे मिलेंगे अगले वीडियो में। Good bye.